हुआ है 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 गाइज वेलकम बैक तो दे चैनल आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं हों अगर स्मार्ट की का आपका बैटरी डाउन हो जाए तो आप उसे रिप्लेश कैसे कर सकते हैं आज मैं वह दिखाने वाला हूं तो अगर बैटरी डाउन हो जाता है तो क्या होता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जहां आपको टेमपरेचर दिखाता है आउटसाइड उसके ठीक नीचे की लिखा हुआ आता है और नीचे बैटरी का एक सिंबॉल ब्लिंक होता रहता है आप लोग अपने स्क्रीन पर दे आज अगर ऐसा आप लोगों के गारी में आता है तो आप लोगों को पता चलना चाहिए कि आपका रिमोट का बैटरी वीक हो चुका है तो अगर आप लोगों को चेंज करना हो उसका प्रोसीडियूर मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं फर्स्ट आपको क्या करना है यहां से चाबी बाहर निकाल लेना है फिर आप लोग देख सकते हो यहां पर जो छेद है वहां से यह की का थोरा सा हिस्सा अंदर घुसाना है थोरा सा घुसा के फिर धीरे से डाउनवर्ड प्रेस किजिए बहुत जोर से मत किजिएगा उससे प्लास्टिक बॉड़ी है तूटने का चांसेज रहता है तो यहां पर घुसाईए फिर धीरे से प्रेशर डालिए नीचे के तरफ टुसा है देख सकते हो प्रेशाट देने से यहां पर थोड़ा सा अलग हुआ है दो पार्ट तो आप धीरे धीरे यहां से प्रेशाट डालते रही है यह खुलने लगेगा यह देखिए खुल चुका है तो यह रहा फ्रंट साइड और यह बैप इसको रख दीजिए और बैटरी आप लोग देख सकते हो यहां पर आप लोगों को अगर दुकान में जाके खरीदना हो बैटरी तो आप लोग बोलिएगा CR2032 मोडल का बैटरी चाहिए यहां पर ओरिजिनल आता है पैनासोनिक का बैटरी मेडिन इंडोनेशिया तो इसको निकालने के लिए यहां पर देख सकते हो खाली जगा है यहां अपने नाखुन से थोड़ा प्रेशार डालिए यह निकल जाएगा तो इसको साइट रख देते हैं और मैंने एक नया बैटरी लेके आया हूं मैं दुकान से देख सकते हो आप लोग बैटरी पे लिखा हुआ है CR203032 चलिए इसको निकालते हैं यहां से निकाल लिया हूं अब इसमें लगा देते हैं यहां से ऐसे करके जस्ट रख के आप लोग प्रेस कर दीजिए यह बैटरी लग चुका है अब यह जो कवर है इसको आप लोग एज टू एज रखके फिर इसको दवा दीजे जोर से यह लग जाएगा आप लोग देख सकते हो पूरा फीट हो चुका है और यह चावी इधर से गुसा दो और यह वर्क कर रहा है तो आज के लिए बस इतना ही और अगर कोई डाउट रहता है कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बोलिए मैं आपको जवाब दूंगा और देखने के लिए थैंक यू लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो कीजिए बाई